Namaskar dosto, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं Amanat Knowledge. दोस्तों, आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे कि लगान रसीद जमींदारी प्रथा के समय की है तो उसका क्या महत्व है हमारे लिए। तो दोस्तों, इसको जानेंगे और जानने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। चलिए आगे जानकारी प्राप्त करते हैं कि लगान रसीद जो जमींदारी प्रथा के समय की है उसका क्या महत्व है। तो दोस्तों, सन 1948 में जो है जमींदारी उन्मूलन अभियान के लिए बिल पास किया गया, ठीक है, और फिर जो है जमींदारी उन्मूलन अभियान जो है प्रारंभ हुई, ठीक है। जमींदारी उन्मूलन अभियान 1948 से लेकर 1966 तक चला और उसके बाद जो है 1966 में जो है जमींदारी प्रथा समाप्त होकर सरकार के अंतर्गत आ गई, ठीक है। यानी कि जो भी जमीन का कार्यभार जमींदार के अंतर्गत किया जाता था वो सारा कार्यभार जो है अब सरकार अपने हाथ में ले ली थी, ठीक है, 1966 के बाद, ठीक है। तो अब बात आती है दोस्तों कि जमींदारी प्रथा के समय की, उस समय का रसीद आपके पास है, लगान रसीद जिसे कहते हैं, ठीक है। जमींदारी प्रथा के समय के ही आपके पास लगान रसीद है और वर्तमान समय में जो है उस जमीन से संबंधित जो डिटेल्स वो लगान रसीद बता रहा है उन डिटेल्स के अनुसार वर्तमान समय में आपके पास कोई लगान रसीद नहीं है, ठीक है। तो ऐसी परिस्थिति में आप क्या करेंगे, ठीक है। और रियल में वह जमीन भी आपका है, ठीक है, वह जमीन आपके पूर्वज का ही है, यानी आपका ही है, तो आप वैसी परिस्थिति में क्या करेंगे। तो दोस्तों मैं बता दूं कि उस समय चल रही थी जमींदारी प्रथा, और जमींदारी प्रथा चल रही थी तो जमींदारी प्रथा में जमींदार को ही लगान दिया जाता था, ठीक है। लगान जो वसूली करते थे हम लोग से, वे जमींदार ही करते थे और जमींदार को ही लगान रसीद जमींदार से ही कटवाना पड़ता था। यानी लगान जो भी होता था, ठीक है, वो चाहे अनाज के रूप में हो, चाहे कर के रुपये के रूप में हो, तो उस समय जो है जमींदार को ही लगान देना पड़ता था, ठीक है। और उसके बाद जब जमींदारी प्रथा समाप्त हो गई, सरकार अपने अंतर्गत सारे जमीन के कार्यभार को और जमीन को ले लिया, तो उसके बाद जो है जिनका जिनका जमींदारी प्रथा के समय का लगान रसीद कटा हुआ था, तो वे क्या किए कि जब सरकार के अंतर्गत सारा कार्यभार हो गया तो बहुत सारे आदमी जानकार थे इस विषय में, तो उन्होंने क्या किया कि अपना जो है नया लगान रसीद आ, सरकार से कटवा लिया, ठीक है, यानी सरकार को उसका जो है लगान लगान देकर अपना लगान रसीद कटवा लिया, ठीक है। तो बहुतों के साथ मतलब ये चीज हुआ कि उनको जो है सरकार के अंतर्गत नया लगान रसीद कटकर मिल गया, यानी कि उनका जो है सरकार के अंतर्गत जमाबंदी कायम हो गया, ठीक है, नया दाखिल खारिज हो गया, जमाबंदी बन गया और उन उनके नाम से जो है लगान रसीद कट के मिल गया। तो ऐसी परिस्थिति में उनका जैसे पहले था पहले था वैसे जो है कायम हो गया आ, सरकारी व्यवस्था के बाद भी, तो उनको कोई दिक्कत नहीं है। अब मान लीजिए किन्हीं के पास लगान रसीद जो है वो जमींदारी प्रथा के समय की है, ठीक है, अब जमींदारी प्रथा के समय की है, जमीन भी उनका है, सारा डिटेल्स ये स्पष्ट कर रहा है कि जिनका जमींदारी प्रथा का लगान रसीद उस समय का है उनका ही डिटेल्स सारा शो कर रहा है कि वो जमीन उनका है, ठीक है। लेकिन वर्तमान समय का यानी सरकार के अंतर्गत उनका एक भी लगान रसीद नहीं है, तो ऐसी परिस्थिति में वे असमंजस में पड़ जाते हैं और उनको लगता है कि मेरे लिए एक मुसीबत खड़ी हो गई है, ठीक है। और हालांकि सच में कहा जाए तो ये मुसीबत ही हो जाता है, और इसलिए हो जाता है कि जब किन्हीं व्यक्ति के पास जमींदारी प्रथा के समय का लगान रसीद है और उनको कुछ पता ही नहीं है कि आगे क्या करना है, तो उनके लिए यह एक समस्या बन जाती है, ठीक है। अब जो है कोई अगर उन्हें जानकारी भी देते हैं कि आप उस लगान रसीद को लेकर आप जाएं, अंचल में आवेदन दें, ठीक है, कि उनका जो है उस रसीद के द्वारा एक नया जमाबंदी तैयार किया जाए, एक दाखिल खारिज जो है नया किया जाए, ठीक है, और नया जमाबंदी कायम किया जाए सरकार के अंतर्गत और लगान रसीद निर्गत किया जाए। जब इस तरह की बात के लिए आवेदन देते हैं, इन प्रक्रिया में लोग जुट जाते हैं, तो उनके पास जो है बहुत सारी परेशानियां आने लगती है, ठीक है। आपको जब राजस्व कर्मचारी के पास जाते हैं तो राजस्व कर्मचारी टाल बटोल करते हैं। यहाँ तक कि लोगों के मुंह से मैंने सुना है कि अंचलाधिकारी भी जो है टाल बटोल कर देते हैं, ठीक है। तो ऐसी परिस्थिति में समस्या ही उनके लिए उत्पन्न हो जाती है, तो बेचारे क्या करेंगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं, अगर आप इस प्रक्रिया में लगे रहेंगे, ठीक है, तो ये हंड्रेड परसेंट है, अगर वो डिटेल्स सारा जो है ये बता रहा है स्पष्ट रूप से कि वह जमीन आपका ही है और उस जमीन, उस डिटेल्स के अनुसार किन्हीं और व्यक्ति के पास कोई कागजात नहीं है, तो हंड्रेड परसेंट उसका जो है नया दाखिल खारिज हो सकता है, ठीक है, और नया जमाबंदी कायम हो सकता है और आपको नया लगान रसीद सरकार के अंतर्गत काट कर दिया जा सकता है, ठीक है। जब आप ये पूरी प्रक्रिया कर लेंगे तो क्या होगा कि आपका जिस तरह से जमीन जमींदारी प्रथा में आपकी थी, उसी तरह से वर्तमान समय में सरकार के अंतर्गत जो है वह जमीन का लगान रसीद कटेगा, तो वह जमीन आपका हो जाएगा कागजी रूप से, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। यह प्रक्रिया जो है सो काफ़ी जटिल समस्या है, ठीक है, क्योंकि सभी लोग कर नहीं पाते हैं, बहुत सारे करना भी चाहते हैं तो आधा अधूरा करके फिर छोड़ देते हैं, काम को पूरा नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो मैं दोस्तों मैं बता दूं कि जिसके पास पुराना लगान रसीद है जमींदारी प्रथा के समय की, तो उसका महत्व है, ठीक है। आप उसे जांचें, आप पता करें उस डिटेल्स के अनुसार, अगर किन्हीं के पास वैसा कागजात नहीं है और उस जमीन पर किन्हीं और का कब्जा नहीं है, तो वो हंड्रेड परसेंट आपका हो सकता है और होगा भी, ठीक है। तो आप इस प्रक्रिया को पूरी तरीका से करें, उस लगान रसीद का महत्व होगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि इस प्रक्रिया को कैसे करना है, क्या करना है, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप लगे रहेंगे तो हंड्रेड परसेंट ये होना है और होगा, ठीक है, क्योंकि सरकार को हम टैक्स देंगे, कर पे करेंगे, तो सरकार भी चाहेगी कि आपका नया जमाबंदी कायम हो और, और आप टैक्स प्रदान करें, ठीक है। ये जो बिचौलिया होता है ना, ठीक है, इन्हीं के टाल बटोल के कारण पब्लिक परेशानी में पड़ जाती है, समझे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लगे रहे होंगे और आपका काम हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा, thank you.